हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है डाउटनट पे और आपकी कंप्यूटर एप्लीकेशन की क्लास में। तो बच्चों, मेरा नाम है आकर्ष गुप्ता और मैं आपका कंप्यूटर एप्लीकेशन टीचर। तो बच्चों, आज मैं आपके लिए टर्म टू का जो हमारा चैप्टर है css, जिसे हम बोलते हैं कास्केडिंग स्टाइल शीट, तो आज हम न्यू चैप्टर पढ़ रहे हैं। हमने एचटीएमएल डन कर लिया है, अब हम आज न्यू चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट बढ़िया चैप्टर है, टर्म टू का है, इससे क्वेश्चंस बनेंगे एग्जाम के अंदर, तो आपको बहुत ही ध्यान से और समझ के पढ़ना है। बहुत ही आसान है, क्योंकि आपने अगर एचटीएमएल ध्यान से पढ़ रखी है तो css भी आप बहुत ही आसान से समझ लोगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर को बिना किसी देरी के। फिर तो बच्चों, आज बात करूंगा सबसे पहले कि सबसे पहले हम जानेंगे css होता क्या है, उसके बाद बाकी बातें बाद में करेंगे। तो बच्चों देखो, जैसे हमने एचटीएमएल के अंदर पढ़ा था, एचटीएमएल क्या थी कि हम एचटीएमएल का यूज करके हम क्या कर रहे थे, वेब पेज डिजाइन करते थे। ठीक है, उसमें हम फॉर्मेटिंग भी करते थे, जैसे किसी का बैकग्राउंड कलर लगाना, किसी टेक्स्ट को कलर करना, इमेज लगाना, ये सारे काम करते थे। ठीक है, जैसे पैराग्राफ, हेडिंग लगाना, ये सारे काम थे वहां पे। तो बच्चों css क्या है? css भी एक कंप्यूटर लैंग्वेज है जो कि यूज की जाती है वेब पेजेस को डिजाइन करने के लिए। मतलब ब्यूटीफुल वेब पेजेस, अच्छा सा लेआउट तैयार करने के लिए आप css का यूज करते हैं। अगर HTML प्लस css की बात करूं, HTML प्लस css की बात करूं, तो ये दोनों मिलके एक बहुत ही डिजाइनफुल ब्यूटीफुल वेब पेजेस का को क्रिएट करती हैं। तो ये कास्केडिंग स्टाइल शीट, css का सबसे पहले फुल फॉर्म क्या है, कास्केडिंग स्टाइल शीट। ये क्या है, आपके एचटीएमएल टैग्स को, एचटीएमएल एलिमेंट्स को क्या देती है, स्टाइल प्रोवाइड कराती है, जिससे कि आप creative web pages, beautiful web pages, अच्छे लुक आउट वाले वेब पेजेस बना सकते हो। ठीक है, तो चलो देखते हैं, कुछ पॉइंट्स हैं यहाँ पे css के बारे में जानते हैं। तो देखो, css का सबसे पहला फुल फॉर्म क्या है, कास्केडिंग स्टाइल शीट, ये याद रखना है। ठीक है, css एक लैंग्वेज है जो कि HTML tags, HTML element पे इंप्लीमेंट की जाती है, जिससे कि जो भी इंप्लीमेंट किया है आपने css के अंदर, वो स्टाइल आपके वेब पेज पे डिस्प्ले होगा। CSS the language we use to style HTML document. ये इंपॉर्टेंट बात है कि css एक लैंग्वेज है जो कि क्या करती है, एचटीएमएल वेब पेजेस को स्टाइल देने के लिए यूज किया जाता है। CSS describe, describe how element should be displayed. जो भी एलिमेंट है, जैसे कि अगर मैं बात करूं हेडिंग, पैराग्राफ टैग, जो भी एलिमेंट आप यूज कर रहे हो एचटीएमएल के अंदर, अगर आपको उनको कुछ स्टाइल देना है तो वहां पे css का यूज करेंगे और css बताएगा कि आपका एचटीएमएल एलिमेंट कैसे डिस्क्राइब होगा वेब पेज पे, किस तरह का उसका लुक होगा।
CSS save a lot of work, it can control the layout of multiple web pages all at once. अगर लेट सपोज आपके पास क्या है, आपके पास मल्टीपल वेब पेजेस है और आप उसके लेआउट को कंट्रोल करना चाहते हो, मतलब उसकी डिजाइनिंग को कंट्रोल करना चाहते हो, तो आप css का यूज कर सकते हैं। लेट सपोज हमारे पास एक वेबसाइट है जिसमें 10 वेब पेजेस हैं। आप क्या चाहते हो कि हम एक ऐसा एक ऐसा पेज बनाएं कि भाई जिसमें क्या हो कि सारे वेब पेजेस का डिजाइन को हम कंट्रोल कर सके, सारे वेब पेजेस को डिजाइन कर कंट्रोल कर सके, तो वहां पे हम css का यूज करके अपने वेब पेजेस को डिजाइनिंग को क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, कई सारे वेब पेजेस को एक साथ, मल्टीपल वेब पेजेस। तो लेआउट और डिजाइन एक ही बात है। CSS is a way, CSS is a way to apply styles on HTML। CSS एक तरीका है, एक वे है जिससे हम HTML के अंदर क्या लगाते हैं, स्टाइल्स लगाते हैं। स्टाइल्स का मतलब यही है कि अगर आपको अपने वेब पेज को बैकग्राउंड कलर देना है, किसी टेक्स्ट को कलर देना है, किसी टेक्स्ट की हाइट बड़ी करनी है, ठीक है, किसी टेक्स्ट की विड्थ बड़ी करनी है, या किसी टेक्स्ट का कोई फॉन्ट स्टाइल देना है या कलर करना है, ये सारे क्या हैं, css के स्टाइल्स हैं। इसको हम बात करेंगे, बट हम पहले css के बारे में समझ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। With CSS you can control the colour, आप कलर कंट्रोल कर सकते हो, font size of the text, text का साइज कंट्रोल कर सकते हो, spacing between the element, elements के बीच में कितनी स्पेस होगी वो भी कंट्रोल कर सकते हो, how element are positioned and layout laid out, मतलब एलिमेंट की पोजीशन कहाँ होगी, किस जगह होंगे वो, वो भी कंट्रोल किया जा सकता है। What the background images, background colour are use to be, क्या बैकग्राउंड कलर होगा, बैकग्राउंड इमेज में क्या होगा, बैकग्राउंड के इमेज में क्या होगा, ये सारी बातें। तो css से आपको बस इतना ही समझना है कि css एक लैंग्वेज है जिसके थ्रू हम अपने HTML web pages को, लेआउट को डिजाइन करते हैं और कंट्रोल करते हैं कुछ प्रॉपर्टीज के थ्रू। आप कलर, टेक्स्ट का कलर भी कंट्रोल कर सकते हैं, आप टेक्स्ट का पोजीशन भी कंट्रोल कर सकते हैं, आप अपने वेब पेज का बैकग्राउंड भी सेट कर सकते हैं, वेब वेब पेज के बैकग्राउंड में इमेज भी सेट कर सकते हैं। ये सारे काम हो सकते हैं, बट सारे काम के लिए प्रॉपर्टी दी गई है और उन प्रॉपर्टी की कुछ वैल्यूज दी गई हैं, हमें उसको वेब पेजेस के अंदर क्या करना है, बस यूज करना है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे। तो इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि cascading style sheet CSS का फुल फॉर्म है, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं css के बेनिफिट्स क्या है, क्या क्या बेनिफिट्स हैं हमारे एक्चुअल css के। तो css के बेनिफिट्स अगर हम बात करें तो देखिए, सबसे पहली बात कि css एक ऐसी स्टाइल शीट है, एक ऐसी स्टाइल शीट है जिससे कि हमारा डिजाइनिंग करने में, अगर हम HTML web pages को डिजाइन करें तो हमारा काफी टाइम जाता है, बट ये css की वजह से हम अपना टाइम सेव कर सकते हैं, अपना एफर्ट सेव कर सकते हैं जो कि हम डिजाइन करने में लगाते हैं। तो css एक ऐसी टेक्निक समझ लीजिए कि जिससे कि आप बहुत ही आसानी से, बहुत ही ईजिली क्या कर सकते हो, अपने वेब पेजेस को डिजाइन कर सकते हो। तो टाइम सेविंग है, एफर्टलेस है, बहुत ही आराम से आप वेब पेजेस के डिजाइन को क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। तो देखिए यहां यही बात लिखी है कि time effort in designing the web page is saved significantly since styles are defined once in a style sheet. तो एक बार अगर आपने डिजाइन को डिफाइन कर दिया तो समझ लीजिए कि आपकी टाइम सेविंग हो जाएगी। वो डिजाइन आप कहीं भी यूज कर सकते हो, वो डिजाइन आप कहीं भी यूज कर सकते हो, जो भी डिजाइन आपने एक बार डिफाइन किया है। एक बार डिफाइन करने से कहीं भी यूज करो, पूरे वेब पेजेस के अंदर वो काम करेगा। ऐसा नहीं है कि आप चाहते हो कि मेरे वेब पेजेस के अंदर 10 हेडिंग है, मान लीजिए आप कह रहे हो 10 हेडिंग है, एच वन की 10 हेडिंग है हमारे वेब पेजेस के अंदर, और आप चाहते हो कि मेरे सारी हेडिंग का क्या हो, स्टाइल सेम हो, स्टाइल क्या हो, सेम हो। आपको क्या करना पड़ेगा, अब ये थोड़ी ना करोगे आप कि भाई आप 10 स्टाइल्स में, अगर एचटीएमएल की बात करें तो आपको क्या करना पड़ेगा, हर एक पे एक स्टाइल लगानी पड़ेगी, ठीक है। बट css क्या करेगी, एक स्टाइल बनाने से वो दसों पे आप उसको यूज कर सकते हैं, उन 10 पे आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। मल्टीपल स्टाइल, मल्टीपल एलिमेंट्स पे आप एक स्टाइल क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं वहां पे css पे। तो कितना आसान हो जाएगा, टाइम सेविंग हो जाएगी, डिजाइनिंग सेम हो जाए, सेव हो जाएगी, ठीक है। <clears throat> Web pages get consistent look throughout the website. बिल्कुल बात है कि अगर css का यूज करते हैं तो हमारे जो वेब पेजेस का लुक है वो कंसिस्टेंट रहता है, कंसिस्टेंट रहता है। For example if a website is following a theme called ocean, एक वेबसाइट है उसका थीम क्या है, ocean, then shades of grey, blue, green can be defined in various styles of paragraph, heading, background etcetera. Once in style sheet it would be cascade all the page. अगर आप क्या कर रहे हैं, अगर आप क्या कर रहे हैं, मान लीजिए आपका कोई एक वेबसाइट बना रहे हैं जिसमें आप चाहते हैं कि आपके पैराग्राफ का टेक्स्ट का कलर कुछ हो, हेडिंग के टेक्स्ट का कलर कुछ हो, ठीक है, और बैकग्राउंड का कलर कुछ हो, तो आप क्या करें, आप मान लीजिए आपकी वेबसाइट के अंदर 10 पैराग्राफ है, 10 हेडिंग टैग है, ठीक है, तो आपको चाहते हो कि आप मेरे हेडिंग, जितनी भी हेडिंग है वो सेम स्टाइल की हो, जितने भी पैराग्राफ हो वो सेम स्टाइल की हो, तो आप क्या करोगे, आप ऐसा तो नहीं करोगे हर एक पैराग्राफ पे जाके स्टाइल यूज करोगे, टाइम लगेगा वहां पे कि नहीं लगेगा। बट हम css के थ्रू ये काम एक बार ही में कर सकते हैं कि अगर हमने एक पैराग्राफ को स्टाइल असाइन कर दिया तो वो सारे पैराग्राफ में स्टाइल काम करेगी। अगर हमने हेडिंग में एक स्टाइल असाइन कर दिया तो सारे हेडिंग में स्टाइल काम करेगी। और वो कैसे करेंगे मैं वो आपको बताऊंगा। तो ये पॉइंट हमें समझना था यहाँ पे। Since HTML coding is minimized, web page load comparatively fast. देखिए जब एचटीएमएल के पेज में css का यूज करते हैं तो वेब पेज आपका काफी फास्ट लोड होगा। अगर एचटीएमएल कम हो जाएगी, एचटीएमएल की कोडिंग कम हो जाएगी, तो वहां पे वेब पेज काफी फास्ट लोड करने में भी css क्या करता है, हेल्प करता है। ये इसके बेनिफिट है।
Error are minimized updating the design of the web page. जब आप अपडेट कर रहे हो वेब पेज के डिजाइन को तो वहां पे एरर होने की चांसेस क्या है, कम है कि भाई आप बहुत ही आसानी से अपडेट कर सकते हैं। आपको ऐसा नहीं है कि आपको क्या करना पड़ेगा, बहुत सारा सब कुछ चेंज करना पड़ जाएगा, नहीं। मान लीजिए आपके वेबसाइट का होम पेज है, आप उसको उसके स्टाइल को चेंज करना चाहते हो, तो आपको पता है कि भाई css के थ्रू हम ये काम कर सकते हैं और बहुत ही इजीली तरीके से कर सकते हैं। तो आप क्या करोगे, css वाली फाइल के अंदर चेंजमेंट कर दोगे तो सारा स्टाइल डिस्प्ले हो जाएगा, सारा स्टाइल उस वेब पेज पे इफेक्ट कर जाएगा। ठीक है, तो ये css के बेनिफिट्स हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि css को हमें कितने तरह से यूज करना है, कितने तरीके से हम css को यूज कर सकते हैं, कितने तरह से हम अपने वेब पेजेस के अंदर स्टाइल्स को यूज कर सकते हैं। तो चलिए वो देखते हैं। यूजिंग css, मैं बात करता हूं यहां पे क्या यूजिंग css की, कि css का यूज तीन तरह से किया जा सकता है। मेन काम यही है कि हम अपने वेब पेजेस को स्टाइल देने के लिए css का यूज करते हैं, बट वो तीन तरह है, थ्री वेज है। CSS can be added to HTML document, और कहां पे ऐड करते हैं, HTML document में ही ऐड करते हैं, ये बात याद रखना। वेब पेजेस को बोल रहा हूं तो HTML document होगा, चाहे आप वेब पेज बोल लें चाहे आप HTML document बोल लें, बात एक होगी। ठीक है बच्चे, देखिए इनलाइन याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। इनलाइन का मतलब क्या है कि आप हर इंडिविजुअल एलिमेंट पे, आप हर एक इंडिविजुअल एलिमेंट पे स्टाइल लगा रहे हो। जैसे आपकी मान लीजिए आपके वेब पेज के अंदर हेडिंग टैग है, पैराग्राफ एलिमेंट है, एंकर टैग है, वीडियो टैग है, तो आप क्या कोई भी एलिमेंट है, आप कोई भी एलिमेंट पे स्टाइल लगाना चाहते हो, इनलाइन का मतलब क्या है, आप इंडिविजुअली हर एक एलिमेंट को क्या कर रहे हो, एक स्टाइल प्रोवाइड कर रहे हो। ठीक है, क्या कर रहे हो, स्टाइल प्रोवाइड कर रहे हो। सिर्फ क्या करना है, उस एलिमेंट के अंदर स्टाइल एट्रीब्यूट का यूज करना है inside the element by using style element. मान लीजिए आपके पास क्या है कि आपके पास कोई एक टैग है, मान लीजिए एच वन, तो आप स्टाइल एट्रीब्यूट यूज कर सकते हो उसके अंदर। ठीक है, इसके अंदर प्रॉपर्टी और वैल्यूज दोनों लिखनी पड़ेंगी आपको, प्रॉपर्टीज और वैल्यूज दोनों लिखनी पड़ेंगी, बट आप क्या कर रहे हो, हर एक एलिमेंट पे स्टाइल लगा रहे हो, तो मतलब क्या सिंगल सिंगल एलिमेंट को कंसीडर कर रहे हो। ठीक है, तो उस तरह के कास्केडिंग स्टाइल से उस तरह के css को क्या बोलते हैं हम, इनलाइन बोलते हैं, जिसमें हम सिंगल एलिमेंट पे स्टाइल्स लगाते हैं। अभी हम एग्जांपल देखेंगे तो वहां और अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा। फिर इंटरनल क्या होता है, इंटरनल में क्या होता है कि हम एक स्टाइल टैग का यूज करते हैं, एक स्टाइल टैग का यूज करते हैं, उसके अंदर, उसके अंदर हम क्या लिखते हैं, स्टाइल्स लिखते हैं, उसके अंदर क्या लिखते हैं, स्टाइल्स लिखते हैं। और वो स्टाइल टैग कहां लिखा जाता है, हेड सेक्शन के अंदर। जब भी आप एचटीएमएल डॉक्यूमेंट बनाएंगे, हेड के अंदर आप स्टाइल का यूज करेंगे और उस स्टाइल के अंदर आप अपनी css को डिफाइन करेंगे, अपनी कास्केडिंग स्टाइल शीट्स को क्या करेंगे, डिफाइन करेंगे, वो होती है इंटरनल। ठीक है, एक्सटर्नल क्या है, एक्सटर्नल में क्या होता है कि हम css की स्टाइल्स की एक अलग से फाइल बनाते हैं, एक अलग से फाइल बनाते हैं और उस फाइल को अपने एचटीएमएल डॉक्यूमेंट्स के साथ क्या कर देते हैं, लिंक कर देते हैं, लिंक कर देते हैं। तो जो स्टाइल आपने अलग से डिफाइन कर रखी है css के अंदर, वो सारी स्टाइल्स आपके वेब पेजेस को जिसके साथ आपने लिंक कर रखा है उस पर अफेक्ट करती है, उस पर क्या करती है, अफेक्ट करती है। क्लियर? तो ये तीन है हमारे पास css की, ठीक है, इनलाइन, इंटरनल, एक्सटर्नल। क्लियर? चलिए, ये तीन है हमारे पास। अब हमें समझना है और एग्जाम्पल से समझते हैं, कितने अच्छे से समझ में आएगा। एग्जाम्पल से आपको हर एक चीज क्लियर हो जाएगी कि इनलाइन, इंटरनल, एक्सटर्नल किस तरह से यूज कर रहे हैं और क्या होती है। देखिए, inline style sheet, inline CSS is used to apply a unique style to a single element. Unique style to the single element. किसके? यूनिक स्टाइल मतलब एक एलिमेंट पे एक यूनिक आप इस थ्रू, इसके थ्रू लगा सकते हो। आप चाहते हो मेरा हेडिंग टैग पे लगाना है, पैराग्राफ पे लगाना है, एच टू पे लगाना है, एच थ्री पे लगाना है, जिस पे भी स्टाइल लगाना चाहते हो, बट ये स्टाइल उस पर्टिकुलर ही एलिमेंट पे ही काम करेगी। ये स्टाइल उस पर्टिकुलर एलिमेंट पे ही क्या करेगी, काम करेगी। ठीक है। इनलाइन के अंदर कौन सा एट्रीब्यूट यूज करते हैं, स्टाइल एट्रीब्यूट यूज करते हैं। इनलाइन के अंदर कौन सा एट्रीब्यूट यूज करते हैं, स्टाइल। क्लियर? चलिए, तो एग्जाम्पल आपको दिखाता हूं मैं। यहां पे एग्जांपल क्या है, the following example sets the text colour of the H one element and the blue to the blue and H two element to the green and text colour to the P element to the red. मतलब यहां क्या बोल रहा है कि हमारे पास एच वन जो एलिमेंट है उसका हमने क्या कर दिया, ब्लू कर दिया कलर, उसका कलर क्या कर दिया, ब्लू कर दिया है, एच टू का ग्रीन कर दिया है और text colour of the paragraph tag उसका रेड कर दिया है। अब मैं आपको दिखाता हूं कैसे किया गया होगा। तो ये देखिए, यहां पे देखिए आप, यहां पे देखिए एच वन के अंदर मैंने एच वन के अंदर क्या किया हुआ है, एच वन के अंदर मैंने H one style tag style attribute use किया हुआ है। ये हमारा क्या है, एट्रीब्यूट है। और हमें क्या करना था, टेक्स्ट कलर, हमें क्या करना था, टेक्स्ट कलर। अब टेक्स्ट कलर करने के लिए प्रॉपर्टी क्या होती है ये भी याद रख लो, कलर होती है। टेक्स्ट कलर करने के लिए प्रॉपर्टी क्या होगी, कलर। और कलर की वैल्यू दे दी यहाँ पे, यहाँ पे दे दी वैल्यू, ये वो हमारी प्रॉपर्टी है। कैसे देना ये बता दे रहा हूं मैं, प्रॉपर्टी है। और ये हमारी क्या है, ब्लू, ये हमारी क्या है, वैल्यू है, ये क्या है, वैल्यू। और value plus property, property plus value. अगर आपको स्टाइल लगाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, प्रॉपर्टी को कोलन लगा के कोलन प्रॉपर्टी वैल्यू देनी पड़ेगी। यहाँ पे प्रॉपर्टी क्या देनी पड़ेगी, वैल्यू देनी पड़ेगी, और लास्ट में सेमी कोलन भी लगाना पड़ेगा। वैल्यू के बाद क्या लगाना पड़ेगा, सेमी कोलन, जैसे कि यहाँ पे लगा है ब्लू के बाद। तो क्या होगा, आपने क्या किया कि colour blue, colour blue means जो भी टेक्स्ट होगा हेडिंग का वो कैसा होगा, ब्लू कलर का हो जाएगा। जो भी टेक्स्ट होगा हेडिंग का वो क्या हो जाएगा, ब्लू कलर का हो जाएगा। ठीक है, तो ये क्या हो रहा है, हम सिंगल एलिमेंट पे एक यूनिक स्टाइल लगा रहे हैं, एक सिंगल एलिमेंट पे एक यूनिक स्टाइल लगा रहे हैं। ठीक है, क्लियर। तो आपको क्या करना है, प्रॉपर्टी सेमीकोलन बीच में प्रॉपर्टी की वैल्यू। अभी मैं प्रॉपर्टी को बताऊंगा, प्रॉपर्टी कौन कौन सी प्रॉपर्टी पढ़नी है, उनकी क्या क्या वैल्यूज हमें याद रखनी है वो भी बताऊंगा, बट अभी मैं यहां इसकी बात कर रहा हूं। जैसे H2 style colour, यहां पे क्या होगा, स्टाइल लगाया हुआ है, स्टाइल एट्रीब्यूट को यूज कर रहे हैं। कलर हमारी क्या है, प्रॉपर्टी है, ग्रीन हमारी क्या है, प्रॉपर्टी की वैल्यू है, और सेमी कोलन से एंड कर, एंड कर दिया है, एंड कर दिया है, और दोनों को कोट्स के अंदर बंद है। तो क्या हो जाएगा, H2 पे ग्रीन हो जाएगा। H2 कैसा हो जाएगा, ग्रीन हो जाएगा। तो H2 पे ये स्टाइल यूज कर रहे हैं। ऐसे पैराग्राफ के अंदर है, पैराग्राफ के अंदर स्टाइल यूज किया हुआ है हमने, कलर सेमीकोलन रेड, कलर क्या है हमारी प्रॉपर्टी, रेड क्या है हमारी प्रॉपर्टी वैल्यू, उसके बीच में क्या है सेमीकोलन है, और लास्ट में उसके बीच में क्या है कोलन है, और यहां पे क्या है ये सेमीकोलन होता है, और ये वाला क्या है हमारा कोलन है। तो आपको याद रखना है कि जो भी प्रॉपर्टी सेपरेट होगी वो कोलन से के बाद जो होगी प्रॉपर्टी वैल्यू होगी। क्लियर। और सेमीकोलन से एंड होगी हर एक प्रॉपर्टी, हर एक प्रॉपर्टी सेमीकोलन से क्या होगी, एंड होगी। ठीक है, अब मैं आपको इसका आउटपुट दिखाता हूं कि भाई क्या होगा कि H1 जो होगा, H1 जो स्टाइल है, H1 पे ब्लू कलर लगा हुआ है, तो मतलब H1 का जो टेक्स्ट होगा वो कलर ब्लू हो जाएगा, H2 का जो टेक्स्ट होगा वो ग्रीन कलर का हो जाएगा, और P पैराग्राफ का जो टेक्स्ट होगा वो रेड कलर का हो जाएगा। तो ये हमने स्टाइल यूज करी हुई है। ठीक है, तो देखिए ये, ये देखिए इसका आउटपुट कि यहाँ पे जो H1 वाली हेडिंग है उसका ब्लू कलर हो गया है, H2 वाली का ग्रीन कलर हो गया है, S और पैराग्राफ वाले का जो टेक्स्ट है उसका रेड कलर हो गया है। क्लियर। तो इसी को बोलते हैं इनलाइन, जहां पे आप क्या करते हैं, हर एक सिंगल एलिमेंट पे एक यूनिक स्टाइल का यूज करते हैं। और कैसे करना है मैंने बता दिया, स्टाइल एट्रीब्यूट का यूज करना है, उसके अंदर प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए और प्रॉपर्टी की वैल्यू पता होनी चाहिए आपको। तो प्रॉपर्टी और प्रॉपर्टी की वैल्यू हम बताएंगे आने वाली क्लासेस में कैसे करनी, बट आपको ये बात समझ में आनी चाहिए इनलाइन CSS। क्लियर। अब देखिए एक और एग्जांपल है हमारे पास, एक और एग्जांपल है। ठीक है, अब देखिए जैसे कि एग्जांपल के अंदर देखिए, ये एग्जांपल के अंदर ये देखिए, ये पैराग्राफ टैग है हमारा, ये पैराग्राफ टैग है। पैराग्राफ टैग के अंदर हमने देखिए ये क्या है, फॉन्ट साइज, ये फॉन्ट साइज क्या है हमारी प्रॉपर्टी है, फॉन्ट साइज क्या है हमारी प्रॉपर्टी है, और 10 ये 20 पिक्सल क्या है, वैल्यू है, वैल्यू है। ठीक है, और इसे कलर क्या है, ये हमारी प्रॉपर्टी है, और रेड क्या है हमारी वैल्यू है, ठीक है। तो आप प्रॉपर्टी क्या करना है, आपको क्या करना है, प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी की वैल्यू सेमीकोलन लगाना है बीच में। तो ये पूरी हमारी क्या है, एक स्टाइल है, ये हमारी पूरी क्या है, एक स्टाइल है, ये, ये पूरी स्टाइल है। और ये इनलाइन css का एग्जांपल है। तो यहां पे लिखा भी है कि inline CSS for P tag means here we apply CSS on that line where HTML element P are used, so this type of CSS is called inline. कि मतलब ये स्टाइल सिर्फ इस पैराग्राफ वाले टैग पे काम करेगी, जो भी स्टाइल आप यहां यूज कर रहे हो वो इस टेक्स्ट पे काम करेगी, वो इस टेक्स्ट पे क्या करेगी, काम करेगी। तो जैसे कि फॉन्ट साइज 20 पिक्सल दे दिया है तो फॉन्ट का साइज 20 पिक्सल हो जाएगा। कलर मतलब टेक्स्ट कलर क्या हो गया, रेड हो जाएगा, तो टेक्स्ट कलर कैसा हो जाएगा इसका, रेड कलर हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब सिंगल एलिमेंट पे हम यूनिक स्टाइल अप्लाई कर रहे हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं, इनलाइन css बोलते हैं। क्लियर? आप देख लो, थोड़ा सा हट जाता हूं मैं साइड में, चलो क्लियर। तो ये पूरी स्टाइल है जो यहां इस कलर से लिखी हुई है ना, मैजेंटा कलर से लिखा हुआ है, ये पूरी हमारी एक स्टाइल है। इसको डिफाइन करने का तरीका यही है, स्टाइल एट्रीब्यूट। क्लियर है? अब आती है हमारी next internal CSS. Internal CSS क्या है? देखिए इंटरनल css का यूज करते हैं हम जब हमें क्या करना होता है, एक पर्टिकुलर, लेट सपोज कि जैसे हमारे पास मान लीजिए हेडिंग टैग है, हमारे वेब पेज के अंदर क्या है, 10 हेडिंग टैग है, 10 हेडिंग टैग, और आप चाहते हो उस सारे हेडिंग टैग्स पे एक ही तरह की क्या हो, स्टाइल हो, कि रेड हो, ठीक है, रेड हो और सेंटर्ड हो या कुछ भी हो, कोई भी स्टाइल हो सकती है वो। आप चाहते हो कि भाई मेरे हर एक हेडिंग टैग के अंदर सेम स्टाइल हो और वो सारी हेडिंग टैग कहाँ है आपके, एक वेब पेज के अंदर है। तो क्या आप ये करोगे कि आप, आप हर एक हेडिंग टैग को जाके अलग अलग स्टाइल दोगे? नहीं, आप सिर्फ क्या करोगे, यहाँ पे इंटरनल css का यूज करोगे। आप एक बार एच वन की हेडिंग, एच वन हेडिंग टैग की स्टाइल को डिफाइन करोगे, वो पूरी एच वन की हेडिंग हर एक हेडिंग पे काम करेगी, हर एक हेडिंग पे काम करेगी जो आप भी स्टाइल डिफाइन करोगे, ठीक है। आप देखो अब यहां पे बात लिखी यही कि internal CSS is used to define style for a single HTML page. एक सिंगल एचटीएमएल पेज के लिए स्टाइल करते हैं यहाँ पे, सिंगल पूरे एचटीएमएल पेज के लिए, समझ लो एक single HTML page, web page. The internal CSS is defined in the head section of HTML page within style element. आप क्या करते हो कि आपको हेड जो टैग होता है उसके अंदर हम स्टाइल टैग लिखते हैं। स्टाइल टैग के अंदर, ठीक है, यहां क्लोज कर देते हैं और हेड को भी यहां क्लोज करते हैं। इसके अंदर आप लिखते हो सारी स्टाइल, इसके अंदर क्या लिखते हो, स्टाइल, जो भी स्टाइल आपको अपने अपने एलिमेंट्स को देनी होती है, ठीक है। तो वो स्टाइल आपके एचटीएमएल के वो सिंगल पेज पे काम करेगी। क्लियर? तो आपको स्टाइल टैग का यूज करना है किसके अंदर, हेड टैग के अंदर, और इसी के बीच में ही स्टाइल्स को डिफाइन करना है। वो कैसे डिफाइन करना है वो भी देखेंगे, चलिए उसको देखते हैं।
ठीक है, अब देखो यहां पे किस तरह से किया गया है। देखिए कि यहां पे स्टाइल टैग यूज किया गया है, ठीक है, स्टाइल टैग यूज किया गया। उसके अंदर जैसे हमने बॉडी लिखी, ये बॉडी क्या है, बॉडी हमारा एचटीएमएल एलिमेंट है, हमें पता है एचटीएमएल टैग है एक, ठीक है, और पी भी हमारा एक एचटीएमएल एलिमेंट है, पी, इनको हम सेलेक्टर भी बोलते हैं, अभी बात करेंगे सेलेक्टर की भी, सेलेक्टर बोलते हैं। तो बॉडी के अंदर देखिए, बॉडी के अंदर हमने क्या किया, प्रॉपर्टी को डिफाइन कर दिया कि बॉडी कलर, बॉडी कलर और कोलन से सेपरेट कर दिया है, कोलन से सेपरेट कर दिया, ये प्रॉपर्टी ये वैल्यू कोलन से सेपरेट कर दिया है यहाँ पे कोलन। तो अब क्या होगा, जब आपने बॉडी करली ब्रेसेस के अंदर पूरी प्रॉपर्टी डिफाइन कर दी, प्रॉपर्टी प्लस उसकी वैल्यू डिफाइन कर दी है, तो क्या होगा, अब उस एचटीएमएल वेब पेज की, उस एचटीएमएल के पेज की जो बैकग्राउंड कलर होगा, जो भी कलर आपने दिया होगा, पूरा बैकग्राउंड कलर उसका वही सेट हो जाएगा। ठीक है, बैकग्राउंड कलर सेट हो जाएगा जो भी कलर आप यहां पास करोगे। यहां पे आप कलर कोड भी दे सकते हो, यहां वैल्यू में कलर कोड भी दे सकते हो, और क्या कर सकते हो, कलर नेम भी दे सकते हो। ठीक है, अब जैसे कि यहां पे है पी टैग लगा है, पी टैग में देखो करली ब्रेसेस अंदर क्या लिखा है, colour orange, font size 18 pixel. मतलब आपने क्या कर दिया है कि हमारे एचटीएमएल पेज के अंदर जहां जहां भी पी टैग होगा, जहां जहां भी पी टैग होगा वहां पे ये स्टाइल सप्लाई हो जाएंगी, ये स्टाइल सप्लाई हो जाएंगी। मान लीजिए हमारे वेब पेज के अंदर 10 पी टैग है, चाहे 20 पी टैग है, बट सब पे यही सेम स्टाइल अप्लाई हो जाएगी। तो यही है इंटरनल CSS का काम। क्लियर, समझ आ गई बात कि भाई ये टैग जो डिफाइन किया है, ये टैग के अंदर जो भी आपने स्टाइल बनाई है, ये पूरी, ये इसको क्या बोलेंगे हम, स्टाइल बोलेंगे। क्या बोलेंगे, स्टाइल। जो भी स्टाइल बनाई है, ये स्टाइल पूरे जितने भी पी टैग होंगे आपके वेब पेज के अंदर उन पे काम करेगी। एक बार बना दिया और सारे पी टैग पे क्या कर रही है, वो काम कर रही है, चाहे वो 20 हो, 30 हो, 40, कितने भी पी टैग हो। ऐसा ही यहां पे डिफाइन कर दिया। तो इनलाइन में क्या होता था, यूनिक सिंगल एलिमेंट पे काम कर रहे थे, बट यहां पे क्या कर रहे हैं हम, पूरे एचटीएमएल पेज के अंदर कर सकते हैं स्टाइल सप्लाई। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं, एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल से आपको ज्यादा क्लियर होगा। <clears throat> देखिए मैंने क्या किया, मैंने लिखा एच वन, एच वन के अंदर ये सारी स्टाइल्स है हमारी, क्या है, सारी स्टाइल्स हैं। और ये जितनी रेड से दिख रही है ये क्या हमारी प्रॉपर्टी है, ये हमारी प्रॉपर्टी है। प्रॉपर्टी हम पढ़ाएंगे आगे, आगे आने वाली क्लासेस में पढ़ाएंगे प्रॉपर्टीज कौन कौन सी हमें यूज करनी है। और ये ब्लू से जितनी लिखी है प्रॉपर्टीज की क्या है, वैल्यूज है, ये प्रॉपर्टीज की क्या है, वैल्यूज है। तो आपने क्या किया, एच वन के अंदर ये पूरी स्टाइल को डिफाइन कर दिया, और किसके अंदर, स्टाइल टैग के अंदर। ये देखिए स्टाइल टैग, ये स्टाइल टैग है ना, हेड के अंदर स्टाइल, उसके अंदर पूरी स्टाइल बनानी है, जो भी लिखना है इसके अंदर लिखना है, ठीक है। तो आपने एच वन लिखा, ये एच वन करली ब्रेसेस लगाया, उसके अंदर प्रॉपर्टी दी, उसकी वैल्यू दी। अब ये पूरी स्टाइल, ये पूरी स्टाइल किस पे अप्लाई हो रही है, इस वन एच वन पे अप्लाई हो रही है, इस वाले एच वन पे अप्लाई हो रही है कि कलर क्या है, ब्लू है, फॉन्ट फैमिली वरांदा है और फॉन्ट साइज कितना 300 पिक्सल है। तो तभी देखो, तभी देखो ऐसा कुछ आ रहा है, ठीक है, क्लियर। तो ये पूरी स्टाइल, ये पूरी स्टाइल आपने बनाई है, इस पे अप्लाई हो रही है एच वन वाले पे, क्लियर। अगर आप इसके अलावा कहीं और भी एच वन यूज करते, अगर कहीं और भी एच वन यूज करते तो वही सेम स्टाइल जो यहाँ इस पे अप्लाई हो रही है, ये वाली सेम स्टाइल उस पर अप्लाई हो जाती। चाहे आप 10 एच वन यूज करते इसके अंदर तो सेम स्टाइल अप्लाई होती, सेम तरह से एच वन टैग सारे डिस्प्ले होते, ठीक है। अब देखिए ये पी, ये पी है, पैराग्राफ टैग है हमारा, पी क्या है, पैराग्राफ टैग है। आपने इस पे ये स्टाइल लगाई है, ये सारी स्टाइल्स है, ये सारी क्या है, स्टाइल है। अब ये सारी स्टाइल किस पे काम कर रही है, इस पी टैग पे, इस पी टैग पे काम कर रही है। तो देखो पी टैग कैसा दिख रहा है, ये देखो पी टैग के अंदर जो भी टेक्स्ट लिखा है आपने, तो आपने क्या लिखा है, colour, colour red, colour red, font family Courier, font size 160। तो देखो उस हिसाब से जो जो आपने वैल्यूज दी हैं, जो जो प्रॉपर्टीज की वैल्यू दी है, उस हिसाब से यहाँ पे स्टाइल बन के आ गई है। और यहाँ पे स्टाइल टैग क्लोज हो रहा है, क्या हो रहा है, स्टाइल टैग क्या हो रहा है, क्लोज हो रहा है, ठीक है। तो इस तरह से क्या होगा जी कि इंटरनल css होती है, ठीक है। तो जहां जहां आपने क्या कर दिया है, एच वन की स्टाइल डिफाइन कर दी है, आप इस वेब पेज के अंदर जहां भी एच वन का यूज करेंगे सेम स्टाइल अप्लाई हो जाएगी उस पर, सेम स्टाइल अप्लाई हो जाएगी उस पर। और आप जहां भी पी टैग यूज करोगे, यहां तो वन, वन टाइम यूज किया है यहां पे दोनों को, आप चाहे टेन टाइम यूज करोगे तो सेम स्टाइल सब पे अप्लाई हो जाएगी। तो कितना काम हमारा बच रहा है, कितना काम हमारा बच रहा है। अगर css नहीं होती तो अगर हम चाहते कि हमारे सारे पैराग्राफ टैग के अंदर जो भी लिखा है वो सेम हो, बट तो ऐसा तो नहीं हो सकता था, css नहीं होती तो प्रॉब्लम होती, आपको हर एक टैग के अंदर जाके स्टाइल बताना पड़ता। बट यहाँ पे क्या हुआ कि एक बार पी की स्टाइल को डिफाइन कर दिया, वो स्टाइल हमेशा हर पी टैग पे काम कर रही है, चाहे वो वेब पेज के अंदर कहीं भी हो, ठीक है। कैसे लिखना है, हेड के अंदर स्टाइल, स्टाइल के अंदर ये सारी चीजें लिखनी है, क्लियर। अभी ये प्रॉपर्टीज की हम बात करेंगे, उसकी टेंशन मत लेना आप कि प्रॉपर्टीज क्या है। ये प्रॉपर्टीज है, इनके अंदर वैल्यूज है, ये प्रॉपर्टीज है, इनके अंदर वैल्यूज है, ठीक है। जैसे बैकग्राउंड कलर के अंदर कलर होता है, टेक्स्ट के अंदर अलग अलग कलर होता है, तो ये प्रॉपर्टीज कौन कौन सी प्रॉपर्टीज किस लिए काम करती है वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे, क्लियर। तो ये हो गया इंटरनल css. अब आती है हमारी एक एक्सटर्नल css. <clears throat> अब एक्सटर्नल css क्या है, सबसे ज्यादा यूज होने वाली css एक्सटर्नल css है। क्या समझिएगा आप कि हम क्या करते हैं, लेट सपोज हमारे पास क्या है, मल्टीपल वेब पेजेस है, क्या है, मल्टीपल वेब पेजेस है, दस वेब पेजेस है, और आप क्या चाहते हो कि वो दसों वेब पेजेस पे, ऑल वेब पेजेस पे क्या हो, एक तरह की स्टाइल्स क्या हो, वो सारे टेन जितने भी वेब पेजेस है उन पे एक तरह की स्टाइल अप्लाई हो, एक तरह की, ठीक है। तो आप क्या करोगे, अगर हमें ऐसा करना है तो हमें तो बहुत काम करना पड़ेगा कि भाई हमें हर एक वेब पेज के अंदर जाना पड़ेगा, उसका स्टाइल देना पड़ेगा, फिर सेम स्टाइल्स हर वेब पेज के अंदर देनी पड़ेगी। बट आप एक काम कर सकते हो, एक्सटर्नल css ने हमारे काम को क्या बना दिया, आसान बना दिया कि आप क्या करो, एक एक ऐसा एक ऐसे css फाइल बनाओ, css फाइल बनाओ जिसके अंदर आप क्या करो, जितने भी स्टाइल्स आपको लगाने हैं उसको उसके अंदर लिख दो, उसके अंदर उसको लिख दो, और उस css फाइल को सारे एचटीएमएल डॉक्यूमेंट से क्या कर दो, लिंक कर दो, ठीक है। कैसे समझोगे, ऐसे समझोगे कि हमने क्या किया, मान लीजिए मेरे पास HTML web page वन था, ये HTML वन है, ठीक है, HTML टू है, HTML थ्री है। अब मैं क्या चाहता हूं कि मेरी जितनी भी स्टाइल्स है जो, जो है, मगर जैसा इसका लुक हो वैसा इसका लुक हो, वैसा इसका लुक हो, सेम स्टाइल्स इनके अंदर होनी चाहिए। अगर मैंने कहा कि यहाँ पे हेडिंग टैग की स्टाइल अलग है, सेम है, तो यहाँ भी सेम होनी चाहिए, यहाँ भी सेम होनी चाहिए, ठीक है। जो भी स्टाइल आप एक वेब पेज के अंदर यूज कर रहे हो, तो आप कैसे करोगे? अरे ऐसा करने में तो बड़ी मुश्किल होगी कि भाई आप हर वेब पेज के अंदर जाओगे, एच वन का स्टाइल डिफाइन करोगे, नहीं, ऐसे नहीं कर सकते, बड़ा टाइम लगेगा। तो आप क्या करोगे, एक css फाइल बनाओगे। क्या बनाओगे, एक css फाइल बनाओगे बेटा, ठीक है, एक css फाइल बनाओगे, वहां पे क्या करोगे, एच वन का आप क्या करोगे, स्टाइल डिफाइन कर दोगे, स्टाइल डिफाइन कर दोगे, ठीक है। और इस css को, इस css फाइल को हर वेब पेज से क्या कर दोगे, लिंक कर दोगे, हर वेब पेज से क्या कर दोगे, लिंक कर दोगे। तो जो भी स्टाइल आपने यहां डिफाइन करी होंगी वो हर वेब पेज पे क्या हो जाएंगी, वर्क कर जाएंगी, हर एक वेब पेज पे वर्क कर जाएंगी। जिस भी एलिमेंट की आपने स्टाइल यहां डिफाइन कर रखी होगी उस एलिमेंट की स्टाइल हर एक वेब पेज पे वर्क कर जाएगी। तो यहां इसी को तभी बोला गया एक्सटर्नल css, कि इसमें हम css की एक अलग फाइल बनाते हैं और उन उस फाइल को क्या करते हैं, लिंक करते हैं। अब वो बताएंगे लिंक कैसे करना है, सब कुछ बताएंगे, टेंशन मत लेना, ठीक है। पढ़ लेते हैं। External style sheet is used to define the style for the many HTML page. आप बहुत सारे HTML web pages की स्टाइल को क्या कर सकते हो, डिफाइन कर सकते हो। To use external style sheet add a link to to init section of each element web page. आपको क्या करना होता है कि एक लिंक टैग का यूज करते हैं। हम क्या करते हैं, एक लिंक टैग का यूज करते हैं जिसको हम हर HTML पेज के हेड सेक्शन के अंदर लिखते हैं, जिसको हम हर HTML web page के एचटीएमएल वेब पेज के हेड सेक्शन के अंदर लिखते हैं। तो क्या होता है, और जो फाइल होती है, जो फाइल का नेम होता है उससे लिंक कर देते हैं। तो हम क्या करते हैं, add a link to init this head section of each HTML page. तो हम हर एचटीएमएल पेज के हेड सेक्शन के अंदर वो लिंक टैग का यूज करके इस फाइल को उससे क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं, ज्वाइन कर देते हैं, या हम बोले लिंक कर देते हैं। ठीक है। External style sheet must be written, can be written in text editor. बिल्कुल सही बात है। जैसे कि कुछ नहीं करना है आपको, आपको जैसे कि एचटीएमएल की कोडिंग लिखते हो वैसे सेम नोटपैड में ही css की कोडिंग लिखनी है आपको। css की कोडिंग लिख के बस क्या करना है, जैसे कि आप एचटीएमएल वेब पेज को जब सेव करते हो तो डॉट एचटीएमएल लगाते हो, यहाँ पे क्या करना है, css लगाना है, डॉट css लगाना है। और एक्सटर्नल css वाली फाइल में कोई भी एचटीएमएल का कोड नहीं लिखा जाएगा, सिर्फ css का कोड लिखोगे आप। क्या करोगे, css का कोड लिखोगे। File must not contain any HTML code and must be save with CSS extension. तो जो भी एक्सटर्नल फाइल आप बना रहे हो इसको हम किसी भी नाम से सेव कर सकते हैं, बट उसके आगे क्या लगाएंगे, डॉट css एक्सटेंशन। क्या लगाएंगे, डॉट css एक्सटेंशन लगाएंगे। और उसके ये बात को भी ध्यान रखना है कि जो css वाली फाइल बना रहे हो एक्सटर्नल, उसमें कोई भी एचटीएमएल कोड नहीं होना चाहिए, सिर्फ css कोड होना चाहिए। मतलब सिर्फ और सिर्फ स्टाइल्स डिफाइन करनी है वहां, सिर्फ और सिर्फ क्या करनी है, स्टाइल्स को क्या करना है, डिफाइन करना है। इस बात को याद रखना है। ठीक है, चलो तो देखो <clears throat> मैं आपको बताता हूं कैसे करना है। ये देखिए हमारे पास क्या है कि मैंने यहां पे क्या किया कि मैंने H1 और P, P को, H1 और P के स्टाइल्स को क्या किया है, यहां पे कहीं डिफाइन नहीं किया। मैंने एक अलग सी फाइल बनाई हुई है स्टाइल डॉट css, जिसका नाम ले लिया है स्टाइल डॉट css। और मैंने यहां पे क्या क्या स्टाइल लिखी हुई है, बॉडी का लिखा हुआ है, body background colour powder blue, ठीक है, ये हमारी प्रॉपर्टी है, ये हमारी क्या है, प्रॉपर्टी है, और उसकी वैल्यू दे दी हमने, कलर की वैल्यू कोई भी कलर है, बैकग्राउंड कलर। H1 क्या दिया, कलर ब्लू, ठीक है, P का कलर रेड। तो ये कलर कलर तो प्रॉपर्टी है, ये इनकी वैल्यूज है, ये प्रॉपर्टीज है। तो ये सारी क्या है हमारी स्टाइल है, ये सारी क्या है हमारी स्टाइल है, ठीक है, ये सारी क्या है हमारी स्टाइल है। तो मैंने क्या किया कि अभी मैंने बात करी थी कैसे इस एक्सटर्नल css फाइल को इसके साथ जोड़ेंगे एचटीएमएल फाइल के साथ, एचटीएमएल फाइल के साथ। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको हेड सेक्शन में जाके लिंक टैग का यूज करना है, वहां पे REL स्टाइल शीट लिखना है, ये लिखना है, बस ये सेम याद कर लो, इसको लिखना है, और href की यूज करना है और फाइल का नेम, जिस नाम से आपने css की फाइल सेव कर रही हो रखी होगी उसी नाम से आप यहां पे पास करेंगे, ठीक है, उसी नाम से आप क्या करेंगे, पास करेंगे। क्लियर, ठीक है, समझ आ गई। तो मैं थोड़ा हट जाता हूं साइड में, तो आप एक बार देख लो।
चलो तो देखो इसी तरह से है कि भाई आपने क्या किया कि इस css वाली के अंदर क्या बना लिया आपने, सारे स्टाइल्स को लिख लिया, जिस जिस पे भी जिस जिस एचटीएमएल एलिमेंट पे आपको स्टाइल लगानी है उनके नाम भी पास कर दिए। यहाँ पे देखिए, ठीक है, जैसे बॉडी एच वन, तो होगा क्या कि बॉडी पे बॉडी जो इस वेब पेज की बॉडी बैकग्राउंड कलर होगा, बैकग्राउंड कलर होगा, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, पाउडर ब्लू हो जाएगा। एच वन का जो भी कलर आएगा वो कैसा आएगा, ब्लू आएगा, और पी का जो टेक्स्ट कलर होगा वो कैसा आएगा, रेड आएगा। क्लियर, समझ गए? तो हमने एचटीएमएल की एक css की अलग फाइल बनाई एचटीएमएल की। आप इससे इस फाइल को किसी भी वेब पेज से लिंक कर सकते हो, किसी भी एचटीएमएल फाइल से लिंक कर सकते हो। इस तरह से लिंक करना है बस। ये कोड याद रख लो कि यहां पे सिर्फ एचईआरएफ के अंदर css फाइल का नाम होना चाहिए, css फाइल का नाम होना चाहिए। क्लियर? और यहां पे लिखेंगे आरईएल स्टाइल शीट, ठीक है। तो अब जहां जितनी स्टाइल्स आपने यहां डिफाइन करी है वो इस वेब पेज के अंदर काम करेंगी। तो अगर मैं आपको आउटपुट दिखाऊं, अगर मैं आउटपुट दिखाऊं आपको, तो आप आउटपुट आपको दिखेगा, समझ में आएगा। मैं इसको थोड़ा हटा देता हूं। देखिए हो गया, ये इस वेब पेज का आउटपुट है, ये इस वेब पेज का क्या है, आउटपुट है, इस वाले का आउटपुट है, ठीक है। तो हमने क्या किया, अलग से स्टाइल्स को डिफाइन किया और इसके साथ लिंक कर दिया। तो हमने यही लिखा है ना कि बैकग्राउंड कलर पाउडर ब्लू, तो पाउडर ब्लू आ रहा है, हेडिंग का ब्लू आ रहा है तो ब्लू आ रहा है, और पैराग्राफ के अंदर कलर रेड पास कर रखा तो पैराग्राफ का टेक्स्ट का कलर कैसा आ रहा है, रेड आ रहा है, ठीक है, यहां ब्लू आ रहा है। क्लियर? तो ये एक्सटर्नल स्टाइल शीट। और एक्सटर्नल स्टाइल शीट का यही फायदा है कि आप मल्टीपल वेब पेजेस के साथ वो डिजाइन को यूज कर सकते हो। आप मल्टीपल वेब पेजेस के साथ क्या कर सकते हो, उस डिजाइन को यूज कर सकते हैं। क्लियर हो गई तीनों तरह की स्टाइल्स, इनलाइन, इंटरनल और एक्सटर्नल। अब मैं आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूं। चलो, तो ये देखो इस डायग्राम से आपको समझ में आ जाएगा कि देखो एक्सटर्नल कैसे यूज करते हैं, कि भाई एक्सटर्नल स्टाइल शीट एक फाइल बना लेते हैं जिसमें स्टाइल को डिफाइन करते हैं, ठीक है, उसको डॉट सी एस एस से सेव कर देते हैं और उस फाइल को क्या कर सकते हैं, जितने भी एचटीएमएल डॉक्यूमेंट हैं, जितने भी वेब पेजेस उनके साथ क्या कर रहे हैं, लिंक कर दे रहे हैं। ये डायग्राम से आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। क्लियर? बट यही बात याद रखनी है आपको कि इसके अंदर ओनली डिफाइन होंगी क्या, स्टाइल्स, डिफाइंस स्टाइल, ठीक है, must not contain, must not contain any HTML code, must not contain any HTML code. Clear? तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। और एक टिप भी है आपके लिए। एक टिप क्या है कि टिप क्या है कि with an external style sheet you can change the look of entire website by changing one file. बिल्कुल सही बात है कि आप इस फाइल के अंदर चेंजमेंट करोगे, जो भी स्टाइल में चेंजमेंट करोगे वो सारा इफेक्ट हर वेब पेज पे होगा। मान लीजिए इसके अंदर सारी स्टाइल्स हैं, आप इसके अंदर चेंज करोगे तो वो लुक जो होगा, जो भी स्टाइल्स होंगी वो सारे वेब पेजेस में इफेक्ट करेंगे। जो भी चेंजमेंट करोगे वो इसमें सब में इफेक्ट करेंगी, क्योंकि ये इनसे इससे लिंक है। ये सारे एचटीएमएल डॉक्यूमेंट css वाले से क्या है, लिंक है। क्लियर, समझ आ गया होगा आप। अब मैं आपको बताता हूं, देखो किस तरह से और एग्जांपल ले लेते हैं, एग्जांपल से ज्यादा क्लियर होता है कि देखो आपने क्या किया है कि भाई फाइल्स के अंदर save file name J N J dot C S S, ये हमारी एक css वाली फाइल है जो कि अलग से है, css फाइल है ये हमारी। इसके अंदर हमने क्या रखे हैं, स्टाइल्स डिफाइन कर रखे हैं, स्टाइल्स, ठीक है। और ये क्या है, बॉडी है, पैराग्राफ टैग है, इनको हम सेलेक्टर भी बोलते हैं, यह बात को याद रखना है, इनको हम सेलेक्टर भी बोलते हैं। अभी हम बात करेंगे सेलेक्टर की भी। और ये हमारी क्या है, प्रॉपर्टी है, इसके अंदर वैल्यूज है। तो ये स्टाइल्स जो भी वेब पेजेस के साथ लिंक करोगे उस वेब पेजेस पे काम कर जाएंगे। तो ऐसे लिंक करना है, link R E L style sheet. आप यहाँ पे क्या करोगे, एच आर एफ में नाम देना है फाइल का, एच आर एफ के अंदर क्या देना है, फाइल का नेम देना है, ठीक है। क्लियर, चलो तो क्लियर हो जाएगा, बहुत ही आसान है, कुछ नहीं करना है, एक्सटर्नल शीट है तो सिर्फ लिंक कर देना, इस स्टाइल शीट को आपके एचटीएमएल डॉक्यूमेंट से क्या कर देना है, लिंक कर देना है, जो भी फाइल का नेम होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं एलिमेंट सेलेक्टर क्या होता है। अभी हमने देखा इंटरनल एक्सटर्नल के अंदर देखा कि हम क्या कर रहे थे कि जिस भी एलिमेंट पे हमें क्या करना था, स्टाइल लगानी था, हम उस एलिमेंट का नाम लिख रहे थे और करली ब्रेसेस का यूज कर रहे थे, ठीक है। तो इन्हीं को हम बोलते हैं एलिमेंट सेलेक्टर। क्या बोलते हैं इनको, बोलते हैं एलिमेंट सेलेक्टर, ठीक है। चलो इनको क्या बोलते हैं हम, एलिमेंट सेलेक्टर बोलते हैं, जितने भी ये हैं। तो ये एलिमेंट सेलेक्टर का मतलब यही है कि भाई पी टैग पे ये वाली सारी स्टाइल्स क्या करेंगी, काम करेंगी, यही सेलेक्ट करेगा। यहाँ पे जो भी, जो भी एलिमेंट का नाम दोगे, जिस भी एलिमेंट का, चाहे वो एच वन हो, एच टू हो, ठीक है, जिस भी एलिमेंट का आप नाम दे रहे हो वो स्टाइल उस एलिमेंट पे वर्क करेंगी। जिस भी एलिमेंट का नाम दोगे तो इसी को हम बोलते हैं एलिमेंट सेलेक्टर बोलते हैं, ठीक है। Element selector selects the HTML element based on the element name. जो भी नेम आप यहां पास करोगे, जिस भी टैग का, जिस भी एलिमेंट का नेम पास करोगे, ये स्टाइल्स उसी पे काम करेंगी। जैसे मैंने यहां पी पे का रखा है तो ये पी पे, पी का नाम पास कर रखा है पैराग्राफ टैग का, तो ये स्टाइल पैराग्राफ टैग जहां जहां होगा वेब पेज के अंदर वहां वहां काम करेगी उस पे। अगर मैं इसका आउटपुट दिखाऊं तो देखो इसका आउटपुट मैंने क्या क्या रखा है, टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर रखा है और कलर रेड रख रखा है। तो मतलब जो टेक्स्ट होगा हमारा सेंटर में आएगा, कलर रेड आएगा। तो जहां जहां मैंने पी टैग का यूज किया वहां वहां ये सारी स्टाइल्स काम कर रही हैं। तो देखो आप, ठीक है, तो ये स्टाइल्स सारे पी टैग पे काम कर रहे हैं, क्योंकि हमने यहाँ पे एलिमेंट सेलेक्टर क्या है, पी क्या है हमारा यहाँ पे एलिमेंट सेलेक्टर है, या आप सेलेक्टर बोलो एलिमेंट सेलेक्टर बोलो, बात एक ही है, ठीक है। याद रखना है, क्वेश्चंस आ जाते हैं कि ऐसे कोड दे दिया गया, आपको पी पूछ लिया गया तो पी क्या है बताओगे, एलिमेंट सेलेक्टर हमारा क्या है, पी है, ठीक है। ये हो गया एलिमेंट सेलेक्टर। तो ये क्या करेगा, जिस पर्टिकुलर एलिमेंट का नाम दोगे उसी पे स्टाइल शीट स्टाइल्स क्या करेगा, अप्लाई करेगा। अब एक आता है हमारे पास अगला यूनिवर्सल सेलेक्टर। क्या आता है, यूनिवर्सल। तो अगर आप चाहते हो कि एक ही तरह की स्टाइल्स, एक ही तरह की, अगर आपने मान लीजिए एक स्टाइल डिफाइन कर दी और चाहते हैं कि जितने भी एचटीएमएल एलिमेंट्स है, जितने भी एचटीएमएल एलिमेंट्स है वो स्टाइल सब पे काम करे, एक स्टाइल सब पे काम करे, सारे एलिमेंट्स पे, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यूनिवर्सल का मतलब क्या होता है, जो सब जगह काम करता है, जो सब जगह काम करता है उसी को हम क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल बोलते हैं। तो देखिए universal selector selects the all element on the page, on the page. ये क्या करेगा, स्टार, स्टार दिख रहा है आपको, स्टार क्या है, यूनिवर्सल सेलेक्टर है, ठीक है। तो मतलब आपने जो भी स्टाइल्स इसके अंदर डिफाइन कर रखी हैं, जितने भी एलिमेंट आप यूज करोगे, जितने भी एलिमेंट्स आप यहाँ यूज करोगे, एच वन पी पी हमने यूज किया हुआ है यहाँ पे, जितने भी एलिमेंट्स होंगे आपके, मतलब टैग्स होंगे, उन पे ये स्टाइल काम करेगी, उस पे ये स्टाइल्स काम करेगी यूनिवर्सल, मतलब किसी एक पे नहीं कि सब पे, ये सब पे सेम स्टाइल काम करेगी, सब पे सारे पे सेम स्टाइल काम करेगी। जैसे कि यहां देखिए एच वन पी है, एच वन पी है, तो मैंने स्टाइल क्या रखी है, टेक्स्ट अलाइन सेंटर, तो टेक्स्ट तो सेंटर में है और कलर ब्लू है, तो सारे एलिमेंट्स पे सेम स्टाइल काम कर रही है, सारे एलिमेंट्स पे क्या कर रही है, सेम स्टाइल काम कर रही है कि सेंटर पे है और कलर क्या है, ब्लू है। तो आपने चाहे यहाँ पे एच टू लिख देते, आप यहाँ पे एच टू भी लिख देते, एच थ्री भी लिख देते, कुछ भी लिख देते, जो भी एलिमेंट आप लिखते, यहाँ पे आप एंकर टैग डिफाइन कर देते, जो भी एलिमेंट लिखते सब पे सेम स्टाइल काम करती। ये होता है universal selector. Element selector particular element के लिए होता है, यूनिवर्सल सेलेक्टर सारे एचटीएमएल के जितने वेब पेजेस के अंदर क्या है, एलिमेंट है, selects all element on the web page. Clear? तो ये था भाई आज के लेक्चर में। तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा कि css क्या है, css के तीन टाइप और सेलेक्टर के बारे में जाना, यूनिवर्सल सेलेक्टर और एलिमेंट सेलेक्टर। अब हम बात करेंगे आने वाली क्लासेस में प्रॉपर्टीज, जैसे कि जब हम देख रहे हैं ना ये प्रॉपर्टीज अलाइन, कलर, तो कौन सी प्रॉपर्टीज किस लिए यूज होंगी, कैसे यूज होंगी, क्या इसका काम होगा, तो उनको बात करेंगे। कई सारी प्रॉपर्टीज हमें पढ़नी है और उसको प्रैक्टिकली भी करके देखेंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं फिर। और बच्चों आपको टाइम टेबल बता दूं मैं, टाइम टेबल क्या है कंप्यूटर एप्लीकेशन की क्लास का।
तो आप टाइम टेबल नोट कर लो, ठीक है, टाइम टेबल नोट कर लो कि मंडे को 1 पीएम पे, ठीक है, वेनसडे को 1 पीएम और लाइव हम मिलते हैं फ्राइडे को, लाइव मिलते हैं फ्राइडे को। तो भाई ज्वाइन कर लिया करो क्लास टाइम पे। मैं टाइम टेबल बता देता हूं कि Monday tenth computer application 1 PM, Wednesday पे 1 पीएम पे और फ्राइडे पे लाइव 1 पीएम, ठीक है बच्चे, लाइव 1 पीएम। तो ये इंपॉर्टेंट चैप्टर है हमारा css, इसको समझना है। कहीं भी कोई दिक्कत हो तो आप <clears throat> बता सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो नेक्स्ट क्लास में क्या बात करेंगे? नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे css की प्रॉपर्टीज को, जिनको हमको जानना है। css आप समझ गए, टाइप समझ गए, कैसे यूज करनी वो भी समझ गए, बट अब प्रॉपर्टीज की बात करेंगे, जैसे कि colour, body colour, background colour, font family, ये सारी बहुत ही आसान है, सिंपल है, उसको प्रैक्टिकली करके देख लेंगे, आप एक बार में समझ जाएंगे। तो अगला लेक्चर जो होगा वो css प्रॉपर्टीज पे होगा, ठीक है, और इंपॉर्टेंट है एग्जाम में ये चैप्टर। चलो चलते हैं, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपनी पढ़ाई अच्छे से करते रहिए।